अस्सलाम अलेकुम कैसु आप सब अलम्दुलीला में ठीक उम्मिद करती हूं कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे तो जी मेडम का जो वीडियो आया मीट अपला वीडियो तो उससे जदा वैल्यू तो कौसर की यह भई पिटा रहा तो कुछ भी कर ले कुछ भी कर ले तेरी कोई टैलेंट नहीं है अगर चैनल किसी के नाम से चलता है वो कौसर के ही नाम से चलता है कौसर ही है तेरे चैनल की जान आन बान और शान और यह चीज़का मैं प्रूब भी लगाऊंगे आगे आप लोग देख लेना तो यह मैडम जितना चाहे मर्जी यह सारे मीट अप के इसके उसके ड्रामे करके अपना सीना खोल के मेक अप करके लैंक लगा के मर्दों में गुस के मर्जी जो कर ले लेकिन जो व्यूज इसको कौसर से आते है ना वो व्यूज यह ले ही नहीं पाती है यह कितना अपनी एडिया रगड़ती है कभी मीट अप करना तो कभी चलता है तेरी क्या उकाथ ये देखो इसकी उकाथ देखो आप लोग ये काछा कि एंट्री का वीडियो और तेको कि व्योंज तर्फ लूँज गार। कोसर के ही वीडियो के उपर व्यूस पड़े हुए है फिर चाहे इसका मीट अप का वीडियो हो या मीट अप के अगले दिन का वीडियो हो इसकी आउकात यहीं से पता चलती है कि बिना कोसर के ना पिटारा तेरी कोई आउकात नहीं है तो यह बात है ना तुझे ड्रामे करती कि तेरी अवकात क्या है तो यह ड्रामे है ना करना बंद कर दे अपने आपको जो तु पता नहीं कौन सी व्लोगर समस्ती है खरीद के तुने सब्सक्राइबर जमा की है ना तो वही तेरी अवकात है विना कौसर के तू कुछ भी नहीं तू जीरो है अंडा है तू अच्छा भई पूरा मेटप खतम हो गया तो मैडम कहती है अरे बलून से भी सजाया हुआ था मेरी तो अभी नजर गई कमाल भई तेरी नजर थी कहाँ किस पे था तेरा ध्यान गोंचु को भी पूच रही है के कैसा लगा मेटप आप कहां थे अप कहां गायब हो गई थे वो बोल रहा तीना सोचो गोंचु इसके पीछे ही था लेकिन ये पूच रही कि आप थे कहां घर जाके बच्चों को पूच रही है मीटप कैसा लगा आप कहां थे आप लोग तो गायब हो गई थे अरे भाई सब तेरे से गोन की तरह ही चिपके हुए थे लेकिन तेरा ध्यान तो कहीं और ही मटक रहा था तो तुझे कैसे पता चलता के लोग सब कहां थे ड्रामे बाज औरत बकी आप लोगों ने देखा होगा कि इसको गोंचु से आप लोगों ने कोई भी किलीप में किसी की भी किलीप में नहीं देखा होगा कि बात कर रही हो गोंचु से या उससे जरासी भी म बैंडो में बड़ा ही इंट्रेस है बाकि मुझे बहुत तरत आया बिचारी दूसरी वाली सपोर्टर के उपर उसको बोली के कैमरे का कैमरा उसके मों में गुसेड के बोली के अभी आपको हम खाना खिलाने लेके जाएंगे इसने बोली अच्छा जी उसके बाद में क्या हु पैसे भी दूँगी इसके बाद आप जाना जो आपका चेक है ना वह मैं कल दूँगी तो फिर वह विच्छारी को खाना रात को नहीं खिलाई खली कैमरे में बदनाम करी और फिर उसको मना कर दी कि आप मत आओ खाना खाने ठीक है और एक को खिलाई अच्छा खाना खाने आई थी मेरे समझ नहीं आया दोनों मिया वीवी आये थे रात को एक बज़े खाना खाने के लिए लेकिन उन लोगों के साथ में उसका बच्चा नहीं था मेरे यह नहीं समझ आया बच्चा कहां था बच्चा कौन समाल रहा था क्यूंकि उलग तो होटल में भी रुके को पाती है लोगों को ब container बनाती है लोगों को पर क्या ही इंसान भरोसा करे खेर इनके आपर बैठे के लिए लोग यहां पर बैठके लिए भॉबते हैं सच्चाई क्या है उनको भी पता है और लोग हमेशा जो बोलते हैं परदे डाल दो परदे डाल दो तो हहाँ हमेशा लोग इसके जूट के उपर परदे डालते है इसकी planning plotting में ऊव लोग शामील रहते है और इतने पूरे वीडियो में बस यहीं दिखाई काम नहीं करते हैं और बैशरम कि तरह रख भी लिए इसकी एक सपोर्टर ने तो बड़ी बाते की थी वही कि ये मेरे घर पे आई थी तो मेरे से पैसा लेके गई थी फिर बोली थी कि मैं आपको वापिस दे दूंगी तो मैंने को उसने वापिस भी नी दी और मुझे चाहिए भी नहीं ये सारी बाते इसकी ही सपोर्टर ने की थी और इस वीडियो में नजर आया कि वो खुद भी पिटारा से पैसा लेती है बलके देती नहीं है वो लेती है ये बात इसने पिटारा ने खुद प्रूफ की कैमरे के सामने उनको पैसा देके उन लोगों ने मना भी नहीं किये खुशी खुशी रहे जबके पिटारा से पता चला कि वो लोग तो वहाँ पे रुके हुए थे जैर सी बाते चेक देना था तो इसने बोली रुख जाओ कल चेक लेके जाना तो लोग रुख गए भई फिर लोग शाम को निकले है और इसकी सपोर्टर दो पैर में आके बोरी है वो लोग निकल ग दखाई जितने भी इसके गर में चाच्चु इसका रितिक रोजन एसका भाई इसकी भावी और इसकर रितिक रोजन की बैन पता नीं कौन कौन आई हुए थे इसने फबी को दिखाई एक को भी नहीं चोड़ी अब क्यों दिखाई क्यों कि इसकी एक जो सपोर्टर बनी होई है न वो मीटब वले दिन ही लाइव लगा के बैठ गई कि बेड़ा क्यूं आया है इसकी अम्मा क्यूं आई है इसके अब्बा क्यूं आई मतलब सब के उपर उंगलियां उठा रही थी कि इसको नहीं आना चीए था तो इसने उसके मुपे चपेड मारने के लिए सब को दिखाई है क्योंकि इसने ये चीच के उपर भी आवाद उठाई थी कि इसने बाबर को क्यों दिखाई तब तलब के इसने सब को नहीं दिखाई थी अपने घर के अंदर नह तो सीधा सीधा नजर आ रहा है इसने पनी फेग सपोर्टर सब्सक्राइब यह विसे जब यह गाड़ी में बैट रही थी ना तो गाड़ी में बैटी थी और फिर यह बाबर को दिखा रही थी अगर वो आला सीना आप लोग देखो तो बाबर के मुझे सचा ही निकल गई बाबर ने उसके हाथ में दो फ्लावर के चोटेचे बुके और वो दिया फ्लावर दिया और बोला के यह मैं साजित भाई को दे रहा हूं ना के चारी मुझे सुचा ही निकल जाती है तो बाबर के मुझे सचा ही निकल गई कि कोउचरेत है तो वह इसकी वाईफ है और जो पिटा रहा हैं वह सीर्फ औरkonflower तेरी अक्टिंग करने ज़रूर होएंगे एक दिन और यह देखो इसके चाचा को दिखा रही है कि मेरी पिच्चर उठा के न उसने अपने मोबाइल के कवर में लगाया है अरे भई यह क्या चीज है हां यह क्या चीचो रहा पने तेरा चाचा तेरी बाप की जगा पे वो तेरी पिच्चर लगा के गूम रहे जिसे बीवियों की लगा के गुमते है गलफ्रेंड की लगा के घुमते है बीवियों की भी नहीं लगाते भई ऋ चीज से भी इसको कोई लेना देना नहीं है और दूसरा ये उन लोगों को खाना खिलाने के लिए बाहर लेके गई मतलब घर पे नहीं बुलाई घर भी तो लोगों को इज़त से खाना खिला सकती थी लेकिन नहीं के मैं लोगों को खाना खिला के आती हूं बोलके घर के सारे म को लात मारते हुए उन λोगों के पास में चली गई और बाहर जाके उन लो खाना किला के फिर उनका चैक दे के इतनी बेश्थटी तो मेरे को नहीं लगता है कि यह जती और बाबर बोल रहा है के मैं जारहा हूँ तो इसको एक बात भी नहीं करती है अब सोचो के दो मेहमानों के लिए घर वाले सभी मेहमानों को इसने डिस्रिस्पेक करते हुए निकल गई कि लोग इसके कितने बड़े गुना को छुपाने वाले ब्लैक मेलर है इसलिए तो न और मुझे तो इसके बच्ची का सोच के बड़ा अफसोस हुआ कि रात तो इसने अपनी बच्ची उन लोगों के घर पे कैसे छोड़ दी इतना भरोसा कोई नहीं करता भई जब यह बोलती के लायक है फिर बाद में जब तेरा काम निकल जायेंगा तो फिर तूरोना दोना सुरू हो जाएंगा कि मिरा फाइदा उठा लिये मुझे दोका दे दिये एक और दोका मिल गया फिर तेरा टैटल थमने लग जाएंगा इतना दूसरे के अंदर गुसना उससे फाइदा और इसकी जो ये जो supporter थी उसने बताई कि बिल भी खाने का है ना उस बीबी ने भरी तो आप लोगों को क्या लगता है क्या वो अपनी जेब से भर रही है जाके मेरी आप लोग कल की वीडियो देखो आप लोगों को समझ में आएंगा कि इसके इतने नकरे उठाना इसके बिल भरना ये सब कौन कर रहे है जिससे ये शादी के सपने देख रही है ना वो कर रहे है देखे आपने मेरी वो वीडियो सारा कुलासा मैंने वो वीडियो में की हूं तो वो वीडियो जाके आप लोग जरूर देखना आप लोगों को पता चलेंगा कि ये इतनी आयाशिया कैस लोगों को वह देना था चैक देना था उसके लिए बहाना कितना अच्छा कर रही है कि गिफ्ट लेने का टाइम नहीं मिला हस्बेंड अपनी वाइब को लेकर आए फिर हस्बेंड अपने घर की तैयारियों में लग गए तो जाने का टाइम नहीं मिला जबके आप लोगों ने देखा होगा कि ये रोड डेली मारकिन बटकने गई है डेली गई है कभी वैक्स करवाने तो कभी क्या करवाने कभी कपड़े लेने डेली गई है लेकिन इतना जूड बोल रही है कि हस्बेंड को टाइम नहीं मिला और जबके आप लोग देखी रहे हो कि हस्बेंड इसका इसी के दुम के पीछे फिर रहा है ना तो वह अपने घर की कोई तैयारिां कर रहा है ना कौसर उधर रहे है ना उ Зд props वहा का कर रहे है तो कि इतना जूड बोलती है न ये जूटी डोगली औरत मेंगो तो वहां पर इतनी हici है कितनी मैलवी आई यह इतने खुदी थाबित कर दी जब यह वहां पे होटल में उतरी है तो यह अपना हाथ दिखा रही है बोल रही है कर लोगों ने मुझे इतनी चुम्मिया दी हाथ पे कि लिफ्टिक अभी तलक के लगी हुई है अरे भई तू उटके नहाई दोई नहीं कपड़े चेंज कर मुझे मेकप थोपड़ के ऐसे लिफ्टिक अभी तलक लगी हुई है तो लगी ही रहेंगी ना ऐसा तो है नहीं के वह गोंद की लिफ्टिक निखलेंगी नहीं जब तू लगा के नहाएंगी नहीं मतलब लोग ने लगा दिये उसके बाद में नहाती जाब उन्से दोती तो निकल जाती है न हर हाल में निकल जाती है आप यह तो बोल रही है कि रहे तुमने सारा के साथ में कपड़े भी मैचिंग कर लिए सेम तु वहां इसी दिख रही है सच में ऐसा लगए है वो किसी उसके सर पर मां का साया है पहली बार ऐसा लगा है कि वो बच्ची कितने अच्छे है थे उसको ready किया गया है बोलो आप लोग के इसके पास में इतना पैसा है इतने अयाशियां करती है सारा कुछ करती है और ऐसा भी नहीं है कि खरीदारी नहीं करती है इत दीन शॉपिंग पर जाती है लेकिन वो बता रही थी कि वीबी के जो बैन है वो बता रही थी कि जूते उसने आयत को दिला के लेकर आई है बताओ कितनी बिखारन होएंगी फिर यह मतलब आरचीच खरीदने जाती है फ़ी पता नहीं खरिटी है कि खली दिखा के फिर वापित देखे आ जाती है। जूते तक कि उसने अगर खरिटीचे पिनाई है इसको बच्ची को तो फिर ये क्या ही लोगों के लिए खर्चा करते होगा आ जाती हैं बच्चे काट खेलती है और और लोगों से यहां पर सिम्पतियां लेती है लेकिन कुछ भी बोलो मैं को इसकी बच्ची न वो टेम पर अच्छी लगी लग रहा था कि हाँ इनसान की मतलब उसके सर पे मांका साया है जीते मां अपने बच्चों को तयार करती है ख्याल रखती है वैसी दिख्री थी इसकी और खुश भी थी जाइर सी बात है ना अटेंशन मिली होगी उसको वहां पे खयाल रखा गया होगा उसका इसके लिए देखो वो रह भी ली वरना बच्चे रहते नहीं है रोने लगते हैं क्योंकि अटेंशन मां से जादा कोई देता नहीं है लेकिन इसकी बच्ची देखो और रोना धोना नहीं कुछ नहीं और दिखने में भी तयार कितना अच्छा करके लिए थी सेम टू सेम अपनी बेटी की तरह तो पिटारा थोड़ा सी ना चुल्लू बर पानी ले और उसमें डूपके मर जम वैसे जब से फसाधन बाजी मीटप में आई ये तब से की है और आप लोगों को पता ही है कि लोग अपने कैमरे में ना हर एक चीज को एक्सपोस करी देते हैं तो हां लग तो रहा है देखके बाकी ही प्रेगनेंसी एती चीज है ना के इंसान चुपा नहीं सकता है और वह सामने आती ही आती है तो पता नहीं भाई मुझे भी देख में मैं नहीं देखती हूँ लाइब में किसी ने बताया था तो भई देखेंगे जो भी है अगर है तो फिर तो बड़ी अजीब बात है कि प्रेगनेंसी में इतनी दूर जाना और इतना जूड बोलना और इतने धोका धड़ी करना सोचो बच्चे पे क्या असर होगा नहीं प्रेगनेट औरत को तो अच्छे काम करना चीए अल्ला रसुल की बाते करना चीए खुदा के खौफ से डरना चीए कम से कम सफर करना चीए लेकिन क्या पता यार क्या है चले छोड़े इस बात को हमें क्या इसे पता नहीं आप लोगों ने नोट किया कि नहीं किया इस बात थी उससे फटा चलता है कासर के उप़र कितना जूलूम कर रही है यह देखो नहीं पर लेकर आने के बाद में कासर को घर में बंद करके रख दी है कुद हैं वहां जाते रहती है कभी शौपिंग के लिए तो कभी डिनर करने तो कभी लंच करने मतलब यह गुमती रहती है उसको लाके घर में पटक दिये उसके नाम से व्यूज कहा रही है और आखों में आसू या मुँ पे रोना इसे ही नहीं आ जाता है इंसान तकलीफ में रहता है ना तो ही आत इसा लगता है ना के कॉसर मतलब इसी लिए नहीं रहती है क्योंकि पिटारा ना उसके अब पर जुलूम करती है करती तनकीद करना, काम कॉरवाना, ताने देना, पतां क्या हिसा उसके साथ जुलूम होता है जो यहां पे रहना पसंदी नहीं करती है अच्छे अच्छी बन के उसको बुलाती है बाद में उसके उपर जुलूम करके गाली गलोच करके भगा देती है और लोगों को लगता है वो तो उसकी वाइफी नहीं है अगर वाइफ होती तो सच में इसको छोड़के थोड़ी जाती माई के में रहना पसंद थोड़ी करती यही सारी बाते दिमाग में आई जो भी है बस अला खेर करे जो सच है वो जल्दी से जल सामने आए यही दुआ है हमारी और इस वीडियो को यही पेंट करती है वीडियो क हुआ है